Please like and subscribe.
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं निधि तिवारी और स्वागत है आपका मेरे चैनल Udaan jindagi ki में। दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं कच्ची केरी और मूंगफली के दाने की बहुत ही लाजवाब चटनी। ये चटनी खाने में इतनी टेस्टी है कि आप इसके साथ दो की जगह चार रोटी खा जाएंगे। इस चटनी को आप पूड़ी के साथ, पराठे के साथ, रोटी के साथ, किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। ये चटनी एक बार ट्राई करने के बाद आप खुद सोचेंगे कि मैंने पहले क्यों नहीं बनाई। तो अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगेगी तो मेरे कमेंट बॉक्स में आप मुझे ज़रूर बताइएगा। आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये बहुत ही इजी है बनाना। और अगर आपको भी ये रेसिपी इतनी अच्छी लगती है जितना कि मुझे लगी है तो मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर मिक्सर जार में आठ दस मिर्ची डाल दी है। मेरी ये जो हरी मिर्च है ये बहुत ही तीखी है, तो आप अपने हिसाब से हरी मिर्च डालिए। तो हम जो ये चटनी बनाने जा रहे हैं बहुत ही तीखी, बहुत ही चटपटी और बहुत ही अच्छी बनने वाली है। अब मैंने इसमें डाला है मूंगफली का दाना कि मैंने तीन चार घंटे के लिए भिगो कर रख दिया था, फिर अब मैंने इसमें डाल दिया है। फिर मैंने एक कच्ची केरी ली है और उसको छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है। मैंने कच्ची केरी का छिलका नहीं उतारा है। अब हम इसमें डालेंगे चीनी। तो मैंने यहाँ पर वन टेबल स्पून चीनी डाल दी है। फिर मैंने इसमें डाला है हाफ टेबल स्पून सेंधा नमक। फिर मैंने इसको एक बार ग्राइंड कर लिया है और फिर मैंने इसमें डाला है हरी धनिया की पत्ती। एक बार ग्राइंड करने के बाद हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसको दोबारा ग्राइंड करेंगे। मैंने इसको दोबारा ग्राइंड कर लिया है, चटनी हमारी तैयार है। तो हम लगाएंगे चटनी में तड़का। तो तड़का लगाने के लिए मैंने यहाँ पर एक पैन लिया है और पैन में मैंने वन टेबल स्पून तेल डाला है। फिर तेल गरम हो गया है। अब हमने इसमें हाफ टेबल स्पून जीरा डाल दिया है। जीरा हमारा हल्का सा तड़क गया है और अब हम इसमें डालेंगे हाफ टेबल स्पून राई। तो राई भी हमारी तड़क गई है। अब हम ये तड़का चटनी में डाल देंगे। तो मैंने तड़का चटनी में डाल दिया है। अब चम्मच की हेल्प से हम इसको मिक्स कर लेंगे।
हमने इसको मिक्स कर लिया है। मैंने यहाँ पर सेंधा नमक का यूज़ किया है, चाहे तो सादा नमक का भी यूज़ कर सकते हैं और आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा काला नमक भी डाल सकते हैं। इसको व्रत में भी बना के खा सकते हैं। अगर आप व्रत के लिए बना रहे हैं तो आप ये तड़का मत डालिए, पहले व्रत के लिए चटनी निकाल कर फिर ये तड़का डाल सकते हैं, क्योंकि व्रत में राई का यूज़ नहीं करते हैं। तो लीजिए दोस्तों, तैयार है हमारा कच्ची केरी और मूंगफली की चटनी, जो कि बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही लाजवाब है। मुझे पूरी उम्मीद है कि एक बार इसको ट्राई करने के बाद आपको ये बहुत ही अच्छी लगने वाली है। और अगर आपको मेरी यह रेसिपी अच्छी लगती है तो मेरी वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये कैसी लगी। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Thank you.